हेलो और नमस्कार दोस्तों, देसी गुलाब की कलम के लिए एक हेल्दी ब्रांच स्टरलाइज कटर से काट ले और छोटे छोटे छह से आठ इंच की कलम बना ले। इस कलम को डिस्पोजल ग्लास में लगाने के लिए डिस्पोजल ग्लास को पहले नीचे से होल करना होगा और पॉटिंग मिक्स के लिए हमने गार्डन सॉइल ली है, उसमें केचुआ खाद मिलाया है और सैंड मिला दी है। तीनों समान मात्रा में लेकर अच्छे से मिक्स कर दे। यदि आपके पास नीम खली या फिर सरसों खली है तो उसका पाउडर एक मुट्ठी इसमें मिला देने से और ये सॉइल फर्टाइल हो जाएगी और अच्छे से हमारी कलम सक्सेस हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर हमने इस ग्लास में ये पॉटिंग मिक्स मिला दिया है और अभी इस कलम लगाने के पहले जो हमारे घर में एलोवेरा जेल की पत्ती इजीली अवेलेबल रहती है, उसका जेल लगा लेंगे नीचे साइड में। उससे क्या होगा कि एक एंटीफंगल का काम करेगा, प्लस रूटीन हार्मोनल प्रॉपर्टीज होने के कारण जल्दी से कलम हमारी सक्सेस हो जाएगी। उसको अच्छे से पानी दे देंगे और छाव वाली जगह पे रखेंगे। करीब दो महीने के बाद अच्छे से पत्ते आ जाने के बाद और उसमें रूट्स आने के बाद तभी उसको बड़े गमले में हमें शिफ्ट करना है। ये देखिए दो महीने बाद का रिजल्ट, बहुत ही अच्छी पत्तियाँ आ गई और ये रूट्स भी काफ़ी अच्छे आए हैं। इसका मतलब ये बड़े गमले में लगाने के लिए हमारी कटिंग रेडी है। दिन भर की धूप बहुत ही ज़रूरी होती है गुलाब के फूलों के लिए। गुलाब, देसी गुलाब की खासियत यह है कि उसको गुच्छे में फूल आते हैं और बहुत ही अच्छी सुगंध होती है और साल भर इसमें फूल आते रहते हैं। समय समय पर उसको अलग अलग तरह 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 का खाद हम देते रहे, जैसे कि गोबर की खाद, केचुआ खाद, नीम की खली का लिक्विड फर्टिलाइजर या फिर onion peel fertiliser, banana peel fertiliser, aloe vera की पत्तियों से बना फर्टिलाइजर, अलग अलग तरीके के खाद हमें पंद्रह बीस दिन के अंतराल में देते रहना है। ये देखिए हमारा दूसरी कटिंग से बनाया हुआ गुलाब का लाल गुलाब का पौधा। इसमें भी मैं कोई ज़्यादा केयर नहीं कर रहा हूँ, फिर भी बहुत ही अच्छी रिजल्ट आ रहे हैं। एक फूल लगने के बाद करीब तीन चार दिन तक ये फूल रहता है। आप चाहे तो इन फूलों को सुखाकर उसकी पंखुड़ियाँ एक कपड़े की पोटली में बांधकर अलमारी में वगैरह रख सकते हैं। जब भी आप अलमारी का दरवाज़ा खोलेंगे तो सुगंध आपका स्वागत करेगी। समय समय पर इसकी ब्रांचेस की कटिंग करते रहना है, जिससे क्या होगा कि नई नई ब्रांचेस आती रहेगी और हमें बहुत सारे फूल मिलते रहेंगे। अक्टूबर से जनवरी तक कलम लगाने का सबसे सही समय माना जाता है, तो इस टाइम में ये कलम इजीली सक्सेस हो जाती है। ये देखिए सीमेंट के गमले में हमने कलम से लगाई हुई है गुलाबी रंग का देसी रोज है हमारा। अभी काफ़ी इसमें फ्लावरिंग हो चुकी थी, अब हमें इसको ट्रिम करना है ताकि और उसकी अच्छी अच्छी ब्रांचेस आ जाए। जो देसी गुलाब होते हैं उसी से जो गुलाब जल, इत्र और गुलकंद वगैरह बनता है और बड़े मायने पर उसकी खेती भी की जाती है।
जो हम नर्सरी से गुलाब लेकर आते हैं, इंग्लिश गुलाब, वो वहाँ से लाने के टाइम तो बहुत अच्छे हेल्दी रहते हैं, लेकिन जैसे ही हम घर में उसको रिपोर्टिंग करते हैं, कुछ दिन के बाद धीरे धीरे वो अपने आप ही मुरझा जाते हैं और ख़त्म हो जाते हैं, जब तक उसकी हम एक्सपर्ट तरीके से उसकी केयर ना करें या फिर ध्यान न दें। लेकिन देसी गुलाब का ऐसा नहीं है, एक बार लगा दो तो आसानी से चल जाता है। तो आप भी इसको ट्राई कर दीजिए। यदि आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Happy gardening and thanks for watching this beautiful video.